सिहोर जिले के मुगावली में घटी थुरी घटना को लेकर मुखमंत्री सिवरा सिंग चोहान ने सिहोर जिला कलेक्टर पिडविंड सिंग और जिला पुली सदिक्षक महेंग अवस्ती को जरूरी दिसा निर्दे चारी किये हैं जिला पिरसासन के द्वारा यूद इस्तिर पर रेश्क्वी अप्रेशन सिरूकी एक कर दिया गया यहाँ पर आठ से अधिक जैसी भी मसीन लगए गई है HDERF की टीम भी पहुँच चुकी है जिको गहरे बोर्वेल से निकालने की पूरी कोशिस की जा रही है बोर्वेल के अंदर पाइप के माध्यम से आक्सिजन पहुचाई जा रही है मोके पर एम्बुलेंस सही जरूरी जो सामान भी मोके पर मौजूद है छे पोकलेन मसीने और JCB डंपर निरंतर कार कर रहे है प्रभारी कलेक्टर जिला पंचाथ के CEO आसिस तिवारी SP मायंक अवस्ती DIG सिर्मती मोनिका सुकला सहित सिहोर सिटी SP निरंजन सिंगी राजपूत मंडी थाना प्रभारी हरी सिंग परमार सहित बडी संक्या में पुलिस बल घटना इस्तल पर बडी संक्या में गिर्हामिल जन भी मोजूद है घटना इस्तल पर बडिश्ट भाजापा नेता जस्वाल सिंगरोरा नगरपालिका सिहोर के अध्यक्ष प्रिंस राठोर कांग्रिस के जिलास अचीव माकन सोलंग की सहित अन्य नेता जन पर्थिनीदी कारकरता भी पहुच चुके है फिलहाल बचाव अभियान जारी है के साथ HDERF और NDRF की टीम भी मौजूद है अन्हेरा होने के चलते मोके पर हाई मार्क्स लगाए गए है रोशनी की विवस्ता की गई है केहरे बोर बेल के अंदर बच्ची को आक्सिजन बराबर मिलती रहे इसके लिए इप के जरिये आक्सिजन पहुचाई जा रही है मोके पर नो मसीने मौजूद है स्वास्त विभाग का अमला भी मौजूद है जैसे ही बच्ची को निकाला जाएगा उसे अस्पताल पहुचाए जाएगा बच्ची के माता-पिता भी घटना इस्तल पर है लहार माता-पिता में डर बना हुआ है लेकिन प्रसासनिक अधिकारी उन्हें बच्ची के साकुसल निकालने का भरोसा दिला रहे हैं मुखमंत्री सिवरासी चोहान सहित अन्य प्रदेश के वरिष्ट अधिकारी घटना पर नजर बनाये हुए हैं